नमस्कार दोस्तों, स्माइल फैमिली में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप काले धागे का इस्तेमाल करते हैं? तो जानिए इसके बेहतरीन दस फ़ायदे, जिसे जानकर आप खुश हो जाएँगे। दोस्तों, अक्सर बुरी नज़र से बचने के लिए काली चीज़ों का ही इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे ऐसे फायदों के बारे में बताएँगे, जिसे शायद ही कोई आपको बताएगा। तो चलिए जानते हैं। नंबर वन, अगर जिस व्यक्ति की जिम जाने के बावजूद भी मसल्स नहीं बन रहे तो ऐसे समय में आपको अपने हाथों में या फिर गले में काला धागा बाँध लेना चाहिए। ऐसा करने से किसी की बुरी नज़र नहीं लगती व शरीर का ग्रोथ अच्छा होता है। दोस्तों, नंबर टू, बीमारी भगाए काला धागा। अगर आप काफ़ी समय से बीमार चल रहे हैं और ठीक नहीं हो पा रहे तो ऐसे समय में काला धागा आपको अपने पैर के अंगूठे में बाँध लेना चाहिए। ऐसा करने से बीमारी धीरे धीरे गायब हो जाती है। दोस्तों, नंबर थ्री, अगर आपके शरीर पर सफ़ेद कलर के धब्बे पड़ गए हैं तो आपको अपने गले में काला धागा बाँध लेना चाहिए। ऐसा करने से धीरे धीरे वो धब्बे गायब हो जाते हैं। नंबर फोर, अगर आपके बच्चे को बार बार डरावने सपने आते हैं या फिर रात के वक्त वो डर जाता है तो ऐसे में आपको मंदिर से काला धागा मंत्रों से पढ़वा कर अपने बच्चे के गले में डाल देना चाहिए। सब ठीक हो जाता है। दोस्तों, नंबर फाइव, मुसीबतों से बचाता है काला धागा। वैसे धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है, जो लोग काला धागा बांधते हैं, उन लोगों को बुरी नज़र और बुरे दोषों से बचे रहते हैं। दोस्तों, नंबर सिक्स, सकारात्मक असर। जो लोग अपने हाथों में या फिर गले में काले धागे का इस्तेमाल करते हैं तो उनके अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव हमेशा रहता है। दोस्तों, नंबर सेवन, विज्ञान के अनुसार। दोस्तों, काले धागे का एक वैज्ञानिक कारण भी है। जी हाँ, विज्ञान के अनुसार ऐसा माना जाता है कि काला रंग ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है। ऐसे में काला धागा बुरी नज़र और हवाओं को भी अवशोषित कर लेता है, जिसके कारण हमारे शरीर पर बुरे प्रभावों का असर नहीं होता, यानी कि यह हमारे लिए एक सुरक्षा कवच है। दोस्तों, नंबर एट, शनि दोष से बचाता है काला धागा। शनि दोष से बचने के लिए इंसान को काला धागा बांधना चाहिए। आपको बता दें कि इससे शनि के प्रकोप से भी बचा जा सकता है।
दोस्तों, नंबर नाइन, तिजोरी में बांधे काला धागा। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही शक्तिशाली है। इस उपाय को अगर कर लिया तो धन की देवी महालक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न होती है। दोस्तों, बाज़ार से काला धागा खरीद लाए, फिर उसके बाद मंगलवार या शनिवार की शाम को ये धागा हनुमान जी के मंदिर ले जाएँ। इसके साथ ही इस धागे में नौ छोटी छोटी गांठें लगा ले और हनुमान जी के पैर का सिंदूर भी लगा लें। इसके बाद इस धागे को घर के मुख्य दरवाजे या किसी तिजोरी पर बाँध दें। इस उपाय से यकीनन आप पर महालक्ष्मी की कृपा होगी। दोस्तों, नंबर टेन, बाल टूटना होंगे बंद। अगर आपके लगातार बाल टूटते हैं तो आपको अपने बालों में रात के वक्त काला धागा बांधकर सोना चाहिए। ऐसा करने से बाल टूटना बंद हो जाते हैं। तो दोस्तों, अभी तक के लिए इतना ही।